हेलो फ्रेंज दिस मिगार के और आप देख रहे हैं श्रेश भारत साहिबान कदरदान एक बार फिर से तयार हो जाईए गुत्ती की जोक्स पर हसने के लिए और अपनी लाइफ से वोरियत को दूर करने के लिए मशूर कॉमेडियन कपिल शर्मा और सुनील ग्रोबर की कॉमेडी प्रोजेक्ट दे ग्रेट इंडियन कपिल शो की शूटिंग पूरी हो चुकी है वैसे आपको बता दे लिमिटेट एपिसोड की ये सिरीज नेटफ्लिक्स इंडिया पर स्ट्रीम होगी हर हफते दर्शकों को कपिल और उनकी टीम का नया एपिसोड देखने को मिलेगा कपिल और सुनिल के साथ कृष्णा अभिशेक, राजीप ठाकुर, कीको शारदा और अर्चना पूरन सिंग भी इस शो में नजर आने वाले है हाली में कपिल और उनकी टीम ने सोशल मीडिया पर आने वाले कुछ एपिसोड की जहलक शेयर की इन फोटो में सुनिल ग्रोवर फिर एक बार गुथी के रूप में नजर आ रही है सुनिल को गुथी के रूप में देखकर उनके फैंस बहुत जादा खुश है लेकिन आपको बता दे सुनिल गुथी के साथ कभी वापसी नहीं कर सकते हुआ यू गुथी भले ही सुनिल ग्रोवर ने निभाया हुआ रोल हो पर उस पर कलर्स टीवी का कॉपिराइट है क्योंकि कलर्स टीवी के शो कॉमेडी नाइट विद कपिल से इस किर्दार की शुरुबात हुई थी कलर्स टीवी की इजाज़त की बिरा ना तो सुनिल इस रोल का इस्तमाल कर सकते हैं और ना ही कपिल लेकिन क्रेटिव लिविटरी के तहट वो अपने महीला किर्दार को किसी और नाम से यूज़ कर सकते हैं नेट्विक्स के इस शो में सुनिल ग्रोबर के लिए किर्दार का क्या नाम होगा वो अब तक साफ नहीं उपाया लेकिन कपिल के इस नए कॉमेडी शो में सुपरस्टार आमिर खान भी शामिल होने वाले हैं इनके अलाबा अक्षे कुमार भी इस शो का हिस्सा बन सकते हैं आपको दादे कपिल के शो में सबसे जादा अक्षे कुमार ने शिरकत की है आमिर खान और अक्षे कुमार के साथ साथ फैन्स को उमीद है कि दिपिका पादुकोन और शारुक खान में इस शो का हिस्सा बने अब तक कपिल शर्मा का ये कॉमेडी शो दो बार अपना पता बदल चुका है याने कि सबसे पहले उन्होंने अपनी शिर्वात कलर्स टीवी के साथ की थी और फिर चैनल के साथ हुई बहस के चलते और कलर्स टीवी से सोने टीवी पर शिफ्ट हुए थे अब सोने टीवी से कपिल और उनका परिवार OTT का रुख करते नजर आ रही है बागे ऐसा ही लेटस न्यूस से अबडेटेट रहने के लिए सबस्क्राइब कीज़े श्रेश्ट भारत को